जैश्री राम मेरा आज का विश्य रहने वाला है जून दोजार इक्टिस का माशिक राशिफल सिंग राशी सिंग लगनवालों के लिए कैसा रहेगा उसके बारे में हम यहां विश्टरित रूप से चर्चा करने के लिए आए सिंग राशी से कौन से ग्रह कहां विश्टरन कर रहे हैं उसके बारे में हम यहां आपसे थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं शुरुवात में कि राशी से दौदश में नीच के मंगल का गोचर होगा साथ ही साथ राशी से एकादश इस्थान में बन रहा एक बहुत सुंदर राजयोग बुद्ध और शुक्र तौनों विराजमान रहेंगे आपकी राशी से वहीं सूर्या राहू जैसे जैसे निकट होंगे ग्रहन दोश में तबदिल होते चले जाएंगे ये यूग बन रहा है आपकी राशी से करम इस्थान बन वहीं ब्रस्पती आपकी राशी से सब्तम होंगे और शनी आपकी राशी से छटे चलते हुए वक्रीबी हो जाएंगे तो उन सब की स्थितियों के बारे में मैं आपसे चर्शा करने वाला हूँ कुंडली के अंदर जब भी कोई ग्रह दशा गोचर इस्थितियां होती है वो इस्थिर होती है उन इस्थितियों के फल आपको कम मिलते हैं जब ग्रह गोचर में ब्रह्मन करता है यानि कुंडली में अगर शनी फिक्स है तो शनी कैसे फल देगा वो गोशर पे निर्भर करेगा कि आपका ग्रह गोचर कौन से स्थान पे चलके आपको क्या स्थिति देने वाला है तो कि गोचर का काम संदेश वाहक का होता है अब वो संदेश वाहक आपके लिए सुप सूच गोचर आगया तो अच्छा है और दशाएं शुब हों गोचर अशुब हो तो कुछ मिला जुला फल आपको मिल जाता है तो उसी के लिए मैं शुरुआत करता हूं कि सिंग राशी शिंग लगन के लिए कौन से ग्रह किस्तितियां जून के महीने में आपको प्रभावित करन आपके करम भाव और चोथे को प्रभावित करेंगे यानि आपकी राशी आपके लगन से चोथे और दशम के उपर ग्रहन पढ़ने वाला है जहां दशम भाव पद, बरतिष्ठा, मान, सम्मान, प्रफेशनल लाइफ के लिए जाना जाता है उस पर जब ग्रहन पढ़े तो मेरा कारे आगे पता नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, कोई बहुत बड़ी परिशानी तो नहीं आने वाली है, मन के अंदर चिंतन परिशानियों की विशे उठते रहेंगे, वैसा इस ग्रहन के दोरान आपको दिखाई देगा, साती सात राशी से चतुर्त भी होगा तो मन के दर चिंताएं होंगी, परिवार के अंदर शुक्षान्ती का अभाव होने की विश्तियां दिखाई देती हैं, आपकी तो राशी के मालिक हैं सूर्या, मेहनत में तो आप अपनी कमी नहीं चोड़ रहें, योजनाव में आप अपनी कमी नहीं चोड़ रहें, लेकिन कहीं य आत्मा के कारक के साथ साथ आपकी राशी लगने के मालिक भी है तो इसका असर स्वास्त पर भी आ सकता है लेकिन मेरी आप बात ध्यान रखिएगा कि ग्रहन आता है और ग्रहन चला जाता है यह स्थिती 30-40-50 दिनों तक मैक्सिमम रहती है लेकिन उसके बाद अवश्य ही अच इस भाव पर क्रेंड बढ़ता है उस भाव से संबंदी चिंताओं को बढ़ा देता है और वो चिंता आपकी प्रफेशनल लाइफ को लेकर आपकी होगी इसमें कोई भी संधे नहीं है तो थोड़ा सा सचेत रहिएगा अब बात करूंगा मैं राशी से एकादश भाव में चल रहे हुए बुद्ध शुक्र के योग की कि एकादश का मालिक एकादश में बैठे लाव देने के लिए तैयार है सोर्स ओफ इंकम देने के लिए तैयार है आप बिल्कुल भी न घबराएं हो सकता है कुछ समय के लिए आपका लाव रुक जाए लेकिन कोई बात नहीं ह वो लाव आपका बिल्कुल भी वापस आएगा आपका किसी परकार से कोई नुकसान नहीं होगा आपका कोई पैसा नहीं बरने वाला है आप सिर्फ अपनी योज़नाओं पर पूण तरीके से कार्य करते रहिएगा वही आपके लिए लापरत होने वाला है नहीं तो आपकी जल्दबाजी आपकी शिंता की वज़े से आप अपने काम में अपना पूर्ण मन नहीं लगा पाएंगे, मन नहीं लगेगा तो कारण कैसे होगा, और कारण नहीं होगा तो लाब खतम हो जाएगा, तो लाबेश की सुती अपना आपने बजबूत है, ये घर-परिवार से भी सायोग जिलाएगी, कुटोंब का भी सायोग जिलाएगी, साथ ही साथ आपके सोड़ सो फिन गम भी बनेंगे क्योंकि इसके साथ शुक्र है, वो बहुत सुन्दर राजयोग बना रहा है क्योंकि शुक्र आपकी राशी से दशमेश है आपके लगन से दशम के मालिक हैं करम के मालिक है और करम का जब लाब से संबन्द हो जाए तो समझ लेगा करम करिए लाब आपके लिए तयार है आप एक बार आगे तो चलिए योजनाओं को बनाईए उन पे काम तो करिए गरहे तो अपने लिए लाब देने के लिए बिल्कुल तयार बैठा हुआ है तो उसको समझने की आपको बहुत जाद है यहाँ जरूरत है आप देखेगा के 14-15 तारिक के बाद तो सुर्य भी राशी परिवर्तन करतेगा और वो भी लाब में पहुँच जाएगा यानि 15 तारिक के बाद जो भी अठके हुए काम थे वो सारे सॉल्व हो जाएगे आपके तो बिल्कुल भी निराशा अपने मन में नहीं लानी है ये अपने आप में बना हुआ सुन्दर राजयोग और धन्योग आपको फाइदा देगा आपके एफर्ट्स लाब में बदलेंगे आपका कम्मिनिकेशन्स लाब में बदलेगा आप किसी से टेलिफोन पे बात करें नेट के तरू बात करें अपना माल कहीं से कहीं बेजे उन सब में लाब की इस्टियां यहां साफ तोर पे बनेगी तो बिल्कुल भी घबराने के आपको जुरुत नहीं है राशी से सब्तम में पद पराप्ति स्थान में शुब करें बरस्पती का होना आपके घर परिवार को समालेगा आपको सोर्स ओप Income देने के लिए तैयार होगा संतान से भी साजयोग दिलाने के लिए बरस्पती यहां अची तरीके से तैयार है कभी-कभी संतान से धनका सायोग भी अशे लोगों को मिल जाता है वो इस्टिति अपने आपने बहुत अच्छी दिखाई दे रही है राशी से देखें तो छटे घर में शनी चल रहे हैं लेकिन वो वक्री हो जाएगे वक्री ग्रह थोड़ा सा हेल्थ के लिए चिंता देगा लेकिन आपको साहस बराबर देगा शत्रों को हराएगा आपको च लेकिन स््वेराशी में हैं इनको कोई प्रावलम नहीं है अब चल्ईप्र прибलम क्या है राशी से दवादस में चल रहे हुई के मंगल की गए यह नीज का मंगल आपको होपलेस कर सकता है आपको जल्दबाज बना सकता है आपके वेचारों में फटा-फटा आ三 Pre प्रदान करेगा रहें नहीं भी गलत हो जाएगा कुछ गलत होने वाला है मैं घबरा रहा हूं कहीं नुकसान ना हो जाए लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा लेकिन अगर आपने अपना पेशेंस खोया आप जलतवाज हुए तो उससे कैसारे नुकसान होंगे जो मैं आपको पता रहा हूं पहला नुकसान आपकी हेल्थी शूज बढ़ेंगे आपके खर्च बढ़ जाएंगे वहीं शनी के उपर दर्श्टी आ रही है चटे घर पर इसकी आप बेवज़े अपने शत्रूओं को बना लेंगे आप कहीं एक्स्ट्रा इस्पोकन होगे जादर बोल दि भी है तो बुद्धी जोश में आ गई आत्रोश में आ गई आपने गलत दिनने ले लिया आप छट पढ़ा गए आपको लॉस हो गया वहीं जीवन साती के साथ भी आप लड़ देगर सकते हैं क्योंकि ये आपके सब्तम से छटे घर में नीच का मंगल का ट्रांजिट होगा और आपकी राशी से द्वादश में हैं इसका मतलब मंगल यहां पर आपको उकसाने के लिए तयार बैटे हैं कि भाई गलती करो गलती करते ही आप देख ले ना काफी सारी चीजों का खामयाजा आपको बुगत ना पुड़ जाएगा आप यहां देखेगा कि केतु आपके चतुरुत में हैं वो भी मंगल की राशी में और वो मंगल वहां की इसका मतलब क्या है कि आपके घर के सुख में कमी दे सकता है आपके मन को बेचैन कर सकता है ऐसे समय में एक श्टिति तो आ सकती है कि आप किसी प्रकार की property को वेचना चाह रहे हैं काफी समय से तो वो combination अच्छा है कि ये property आपकी विक जाएगी उसके लिए आपको कोई न कोई ग्रहाक मिल जाएगा तो property से संबंधे sale and purchase दौनों के combination ये ग्रहा बनाता है लेकिन वो ग्रहन नीच का है तो थोड़ा सा आपको उन जीडों को खरीद फरोप्त में चाहे आप खरीद रहे हैं चाहे बेट रहे हैं उसमें आपका खर्चा वश्य हो जाएगा वो खर्चा कमिशन के रूप में हो सकता है ऐसा हम कह सकते हैं तो मंदल से रखनी होंगी आपको यहां साब ध्रानी बागी कोई ग्रह ऐसा नहीं है जो आपको यहां नुकसान देने के लिए आया हो ग्रहन पड़ेगा लेकिन कोई बात नहीं है करम के उपर थोड़ा सा असर आएगा आप थोड़े दिन के लिए धहर रख के चलिएगा आपके लिए बैतर हो जाएगा हनुमान जी की उपासना करिए ध्यान करिए भगवान शिव का भजन कीजिए उनकी साधना में रहिए वही सारी चीजें आपको लाब दे देंगी और इन संकर से बचा देंगी तो यह कॉम्बिनेशन जो वर्तमान की स्टिती में चलेगा जून के महीने में आपको कहीं न कहीं बहतरी देगा लेकिन सयम आपको खोना नहीं है धहरे बना का रखना होगा तो यह था जून दो जार इकिस का माशिक राशी फल सिंग राशी सिंग लगन वालों के लिए कैसा रहने वाला है फिर से नए विशय के साथ आपके लिए हाजिर रहूँगा मैं तब तक के लिए बने रहीएगा मेरे साथ जैशनीराम